हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में तीन दिन का और समय बचा है ऑनलाइन आवेदन के लिए, और अब तक सभी लोग फॉर्म भर चुके हैं सिवाय उन लोगों को छोड़ करके जिनके मोबाइल नंबर अपडेट नहीं हो सके हैं, यानी जिनके मोबाइल नंबर खो गए या फिर किसी भी वजह से उनके पास मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड था शिक्षक भर्ती परीक्षा में वो अवेलेबल नहीं है। तो ये लोग लगातार मोबाइल नंबर में संशोधन की मांग कर रहे हैं और आपने देखा होगा कि हमारे राज्य के मुख्यमंत्री जी भी लाइव पर आए थे, उनसे भी छात्रों ने मांग करी। इसके अलावा जो टॉपर्स हैं या जो धांधली हुई है ऐसा लोग कह रहे हैं, उसकी भी लगातार जांच की मांग हो रही है। दोस्तों, एक जो कॉमन जो कमेंट आप सब क्या रहे थे कि मेरिट इतनी नहीं जाएगी, इतना कम गुणांक आप कैसे बता रहे हैं, और बहुत सारे लोगों ने जनरल की कट ऑफ को सेवेंटी प्लस बताया है। देखिए दोस्तों, ये कट ऑफ आपकी तब होती जब ये सभी लोग काउंसलिंग के पात्र होते, काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होते। उस सिचुएशन में मैंने भी सेवेंटी प्लस ही एक्सपेक्ट किया था, मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं। लेकिन दोस्तों, जिस तरह से आप सभी ने देखा होगा, पहले से ही जिनके अंक भरने में गलती हो गई है, यानी जिन भी ऐसे डेटा से जो आपने भरने में गलती की है, ऐसे जो भी भाई बहन हैं जिन्होंने भी गलती से जाने अनजाने में जिनसे गलती हो गई है, भाई बैड लक कह सकते हैं उनका कि ऐसा होना नहीं चाहिए था बिल्कुल भी, ये लापरवाही है। और जिनसे मेरिट प्रभावित होगी ऐसे किसी भी जो भी इंसिटी है उसमें संशोधन मान्य नहीं होगा। इस वजह से बहुत सारे अभ्यर्थी काउंसलिंग से बाहर होंगे। काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है आपकी तीन जून से छः जून के बीच चलेगी, तो काउंसलिंग से पहले ही पहले ये लोग रिजेक्ट होंगे। ऐसा नहीं है कि काउंसलिंग होने के बाद सबको जिला आवंटन के बाद ये बाहर होंगे, ऐसा नहीं है। तो ये चीज़ भी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी आपको कि काउंसलिंग से पहले ही इनके जो ऑनलाइन आवेदन अभी सब लोग सबमिट कर रहे हैं, तो ये ऑनलाइन आवेदन जो भी एलिजिबल नहीं होंगे ना, वेरीफाई किया जाएगा और वे लोग फिर रिजेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा जो अपीयर्ड वाले हैं, बैक वाले हैं, टेट पास नहीं थे या फिर जिनका रिजल्ट 24 दिसंबर 2018 तक नहीं आ सका था, सभी लोग बाहर होंगे। और एक ये कहना नहीं चाहिए दोस्तों किसी को भी कि अगर मोबाइल नंबर में संशोधन का मौका नहीं मिलता है तो इसकी वजह से भी बहुत सारे अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे। दोस्तों, ऐसे लोगों को मौका ज़रूर मिलना चाहिए जो कम गुणांक वाले हैं, जो एलिजिबल हैं, जो अभी अर्हता रखते हैं। तो ऐसे लोग सेफ तभी होंगे जब ये लोग रिजेक्ट होंगे। लेकिन दोस्तों, सभी का होना चाहिए, ये कोशिश होनी चाहिए। मैंने आप सभी से ये भी कहा था कि जो अड़सठ पाँच सौ की बाईस हज़ार के लगभग रिक्त पद जो खाली रह गए थे, उनको यहाँ पर ऐड करने की मांग आप सभी करिए मिलजुल करके। तो दोस्तों, केवल कुछ लोगों की मांग करने से नहीं होगा, जो मेरिटोरियस कैंडिडेट्स हैं, जिनके गुणांक अच्छे हैं, आप भी और जो लो गुणांक वाले हैं, सेफ गुणांक वाले हैं, सब लोग मिल करके साथ दीजिए सबका एक दूसरे का, तो सबका भला हो जाएगा। जो rejection में लगे हुए हैं उनका भी संशोधन हो जाए तो अच्छा होता। तो ये कुल मिलाकर के दोस्तों ये बात बस यहाँ तक है कि आप सभी का चयन होना चाहिए, बस मैं यही चाहता हूँ। और आप सभी को मेरी तरफ से अग्रिम बहुत बहुत शुभकामना भी है, आप सभी का सिलेक्शन हो जाए, कम गुणांक हो या ज़्यादा गुणांक हो, कैसे भी हो आपका सिलेक्शन हो जाए, जो भी आप एलिजिबल हैं, अर्हता रखते हैं।
दूसरी बात है दोस्तों, कुछ लोग ये कह रहे थे कि जिला वरीयता सूची जो हमने भर दी है उससे कोई मतलब, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमारे सेब गुणांक से उससे क्या मतलब है, पचहत्तर ज़िले भरने हैं तो हमें फिर कोई भी जनपद में जहाँ मेरिट कम होगी वहाँ पे हमें जिला भर जाए, जिला मिल जाएगा। दोस्तों आप सब सभी लोग मुझे एक बात बताइए, जब आप किसी एक जनपद, फॉर एग्जांपल आपने लखीमपुर खीरी ले लिया, उस ज़िले में सपोज कर लीजिए आपने उसको वरीयता क्रम में पाँच नंबर दिया है और आपके बिल्कुल सेम गुणांक का सेम कैटेगरी का अभ्यर्थी किसी ने उसको अपने गृह जनपद के रूप में पहले नंबर पे सेलेक्ट कर दिया है। गृह जनपद भले ना उनका हो, या सपोज कर लीजिए गृह जनपद ही है और उन्होंने उसको एक नंबर पर डाला है, तो जब आपके गुणांक बिल्कुल सेम होंगे, सेम कैटेगरी होगा, तो उसके बाद फिर आपका जिला वरीयता क्रम देखा जाएगा। उसके बाद फिर आपके जो भी आगे कंपेयर एस्पेक्ट किए जाते हैं, जिसमें आपका एज, अल्फ़ाबेट, नाम का, ये सभी चेक होते हैं, ये सभी बाद में होंगे। अगर दोस्तों ये बाद में होना था, वरीयता क्रम बाद में देखना होता, तो फिर ये वरीयता क्रम भरने का मतलब क्या है? सभी लोग नहीं एक तरफ से कैसे भी जिला भर दें, तो वरीयता क्रम का मतलब यही है। एक भाई कह रहे थे कि अड़सठ पाँच सौ में जिस तरह से जो सॉफ्टवेयर था, जिस तरह से भी वो काउंसलिंग हुई थी, बिल्कुल सेम काउंसलिंग यहाँ पर भी होने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, वो मैटर हाई कोर्ट में गया था, न्यू जिला आवंटन रद्द किया गया था उसमें, क्योंकि गृह जनपद से दूर जनपद भेजना, जो अच्छे गुणांक वाले हैं, कुछ कम गुणांक वाले हैं, सॉरी जो हाई गुणांक वाले हैं जहाँ पे कम गुणांक जाती है, ऐसे कई लोग बाहर हो गए थे इस प्रक्रिया से। इसके अलावा ओवरलैपिंग में या इसी में जो भी गड़बड़ी हुई थी अड़सठ पाँच सौ वाले में, आपने देखा होगा छः हज़ार जो जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी थे वे लोग भी बाहर हो गए थे, फिर बाद में उनका समायोजन किया गया। तो दोस्तों मुझे, मैं, मेरे पास कोई उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं मिली, लेकिन ये बिल्कुल कोशिश है, आप सभी ने देखा भी होगा, सरकार का निर्देश है, बेसिक शिक्षा परिषद की कोशिश भी है कि इस बार सभी को गृह जनपद मिले, इसीलिए आप सभी से गृह जनपद अंतर जनपदीय स्थानांतरण न लेने का एक हलफनामा एफिडेविट भी भरवाया जाएगा। तो दोस्तों इस चीज़ को आप सभी लोग समझिए। और दोस्तों मेरिट आपकी ज़िले स्तर पर ही बनेगी, ये बिल्कुल मैं क्लियर कर चुका हूँ, कई बार कह चुका हूँ। लेकिन जिला वरीयता क्रम, जिले का सेब गुणांक आपके जिला वरीयता क्रम पर भी डिपेंड करेगा। जिला वरीयता का मतलब ये नहीं कि जिला स्तर पर मेरिट बनेगी, लेकिन जिस, जिस ज़िले में आप जाएंगे, जहाँ पर जब काउंसलिंग होगी, जब कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन काउंसलिंग चलेगी प्रक्रिया, ऑनलाइन ही होने की संभावना है। सभी डॉक्यूमेंट्स भी आपके वहाँ पे स्कैन कॉपी, सॉफ्ट कॉपी लगने वाले हैं। ऑफलाइन बहुत कम चांस है, क्योंकि पहले हो रहा था कि जो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन में दिक्कतें आ रही थी, तो ये हो रहा था कि हो सकता है काउंसलिंग ऑफलाइन कराया जाए, लेकिन ऑनलाइन ही होंगे। तीन दिन में सारा प्रोसीजर ख़त्म होना है उसको, उसके बाद फिर आप सभी को नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। तो दोस्तों उसमें जैसे जिला वरीयता क्रम देखा जाएगा, तो जो जिन जिलों को ज़्यादा लोगों ने सेलेक्ट किया होगा, अच्छे गुणांक में अगर वो लोग होंगे तो ऑटोमेटिकली वहाँ का मेरिट ज़्यादा जाएगा, और कम गुणांक वाले होंगे तो मेरिट कम जाएगा। जहाँ ज़्यादा अभ्यर्थी होंगे वहाँ गुणांक ज़्यादा जाएगा, जहाँ कम अभ्यर्थी होते हैं वहाँ गुणांक कम जाता है। बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, आप सभी लोग जानते हैं इस चीज़ को।
बाकी दोस्तों सेफ गुणांक मैं केवल एक एक्सपेक्टेशन बताता हूँ, आप सभी की जो नंबर आप लोग कमेंट करते हैं बताते हैं किसके कितने नंबर हैं, उसी के आधार पर मैं बताता हूँ। कुछ लोग टॉपर होंगे, कुछ लोगों की वजह से ऐसा नहीं कि सबका कट ऑफ, सबका गुणांक अच्छा या फिर मेरिट बहुत हाई चली जाएगी। सेवेंटी प्लस आप समझ सकते हैं जनरल कैटेगरी में या किसी भी कैटेगरी के लिए बहुत ज़्यादा मेरिट है, मतलब सौ में चार से पाँच लोगों के या दस लोगों के हो सकते हैं सेवेंटी प्लस, सौ में सत्तर अस्सी लोगों के नहीं होंगे दोस्तों। तो ये चीज़ आप लोग समझिए और गुणांक इतना नहीं जाएगा। बाकी जो लोग अगर ये जो रिजेक्ट होने वाले हैं, मैं चाहता हूँ आप सभी का कोई ना कोई सोल्यूशन निकले और जैसे जैसे प्रक्रिया आगे बढ़ रही है, हाई कोर्ट में भी आंसर कुंजी विवाद का मामला जिसमें आपने देखा होगा हाई कोर्ट ने 28 तक बिल्कुल ये बोला है, 27 तक कि आप जो उन्होंने पहले एफिडेविट दी थी उन्होंने साफ साफ बता दिया, जो काउंटर एफिडेविट थी गवर्नमेंट की तरफ से, हाई कोर्ट ने साफ साफ कह दिया कि भैया जो भी इनके प्रश्न थे, जो एल पी मिश्रा है इनके एडवोकेट लखनऊ खंडपीठ में ये मामला आपका चल रहा है, कि जो भी इनके विवादित या जो भी इनकी समस्याएँ थी आपने तो उसके लिए कुछ दिया नहीं प्रॉपर तरीके से, आप फिर से दीजिए उसको। तो 27 तारीख तक मांगा है और 28 को <clears throat> हो सकता है कोई उनको इसमें फाइनल डिसीजन आ जाए, हो सकता है कोई चौंकाने वाला भी फैसला आ सकता है। तो ये गवर्नमेंट के काउंटर एफिडेविट के ऊपर डिपेंड करेगा और जो भर्ती प्रक्रिया है, जो इसमें धांधली की जो लगातार जांच की मांग चल रही है, तो दोस्तों ऐसे जितने भी लोग होंगे ये बिल्कुल भी मतलब इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये प्रक्रिया जो भी है बिल्कुल गलत है। जो लोग मेहनत कर रहे हैं, जो लोग अर्हता रखते हैं, उन्हीं का होना चाहिए सिर्फ। बाकी दोस्तों जो मैंने जनरल जो कट ऑफ आप सभी को बताई थी कैटेगरी वाइज, स्पेशल कैटेगरी वाले बिल्कुल परेशान मत होएं। स्पेशल कैटेगरी में physically handicapped, freedom fighter, ex serviceman, ये सभी लोग बिल्कुल परेशान मत होएं। इसके अलावा एस टी कैटेगरी के सभी लोग सेफ हैं। गृह जनपद आपका मिल जाएगा अगर आपके गृह जनपद में रिक्त पद है तो। अब ऐसा ना हो जाए किसी जनपद में रिक्त पद जितने हैं उससे ज़्यादा सभी लोग वहीं चले जाएँ आवेदन करने के लिए, तो फिर अलग बात है कि गृह जनपद ना मिले या फिर वो जिला ना मिले, दूसरा दूसरा जिला मिले। अदरवाइज़ सभी लोग सेफ हैं। केवल बात करनी है जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी की। उसमें भी अगर एसटी की जो रिक्त पद हैं ग्यारह सौ के समथिंग, अगर वो एससी में ऐड हो जाती हैं, ऐसा प्रावधान है, तो निश्चित रूप से एससी के अभ्यर्थियों को बहुत बड़ा फायदा हो जाएगा और कम गुणांक वाले एससी में जो है सिक्सटी प्लस वाले हैं उनका भी चयन हो सकता है। आइए दोस्तों जल्दी से एक बार फटाफट देख लेते हैं सारी चीज़ें क्या क्या मैटर है सारा। मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ, तो आप लोग वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। इसके अलावा मैं आप सभी को एक बार फिर से कितने सेफ गुणांक पे आप लोग अपने गृह जनपद में सेफ हैं मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ। आइए सबसे पहले ये देख लीजिए आप कि सुब्रत पाठक जी जी की तरफ से एक लेटर लिखा गया है मोबाइल नंबर में संशोधन को लेकर के कि किसी न किसी तरीके से इसका लिंक सरकार को उपलब्ध कराना चाहिए, बेसिक शिक्षा परिषद को उपलब्ध कराना चाहिए। ये कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिससे मेरिट प्रभावित होती है, जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो इसका सोल्यूशन देना चाहिए सरकार को। तो ये पूरा आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको पढ़ के नहीं सुना रहा हूँ। फिर देख लीजिए दोस्तों ये एप्लीकेशन फॉर इंटरिम रिलीफ, इसका मतलब ये होता है कि जो भी respondents authorities to stop the process of selection during pendency of the writ petition, यानी जब तक ये केस जो भी समस्याएँ हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में चल रही है, जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाते, इनका सोल्यूशन नहीं निकल जाता है, फैसला नहीं आ जाता है, तब तक प्रक्रिया को रोक जाए। ये मांग की गई है प्रेयर के माध्यम से। The petitioner therefore most humbly pray that the honourable court may be graciously pleased to issue a writ order or direction in the nature of interim mandamus. ये होता है जिसको बोलते हैं परमादेश बोलते हैं हिंदी में दोस्तों, ये चीज़। आगे देख लीजिए इसमें फिर ये पैरा है आपका विशेष करके जो ओवरलैपिंग को लेकर के है। ओवरलैपिंग में आप देख लीजिए पहले एक बार, issue a writ in the nature of this जो गाइडलाइन है issued by the respondent number ये हो गया आपका। इसमें जो does not prescribe the status of candidates who belong to the categories mentioned in the section of Reservation Act 1994 had secured 60% or more। मैं आपको सीधा सीधा इसका हिंदी मतलब समझा रहा हूँ पूरा, इसका क्या मतलब है इस पूरे लेटर, इस पूरे जो ये आर्टिकल है, जो ये लाइन पैरा पैरा इसका है कि जो लोग एक बार ओबीसी या एससी की कैटेगरी में अपने आरक्षण का लाभ लेके, यानी पाँच प्रतिशत उनको छूट है पासिंग मार्किंग के लिए, उनको नब्बे नंबर चाहिए था, बाकी जनरल में नाइन्टी सेवन चाहिए था। जब वो ऑलरेडी पाँच प्रतिशत आरक्षण का पाँच प्रतिशत जो छूट है उसका लाभ लेकर के, अपनी कैटेगरी का लाभ लेकर के यहाँ तक पहुँचे, तो फिर उन्हें आगे क्यों मौका दिया जा रहा है, आगे उन्हें फिर से क्यों जनरल कैटेगरी में उन्हें डाला जा रहा है। तो ऐसे लोगों को मेरिट उनकी ज़्यादा वो अलग मैटर है दोस्तों। इस, इस चीज़ को आप समझिएगा कि उन्हें फिर जनरल कैटेगरी में आरक्षण क्यों दिया जाए, ठीक है, इस चीज़ को आप समझिएगा। ये मांग है जनरल के जो कैटेगरी, जो, जो अभ्यर्थी ये मांग कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जो ओवरलैपिंग की प्रक्रिया पहले होती थी बिल्कुल वो नहीं होनी चाहिए, समाप्त होनी चाहिए, उसकी प्रक्रिया को बदलने की मांग की जा रही है। बाकी आपका जो भी केस है हाई कोर्ट में चल रहा है आंसर कुंजी विवाद को लेकर के, उसमें अगर एक से दो प्रश्नों पर अगर फैसला आ जाता है तो निश्चित रूप से कुछ नए अभ्यर्थी भी आप लोगों के साथ आ सकते हैं काउंसलिंग में। आगे देख लीजिए दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में सुनवाई अट्ठाईस को है। इसमें आप देख लीजिए हाई कोर्ट के लखनऊ पीठ प्रदेश के सहायक शिक्षक के उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती मामले में उत्तर कुंजी पर आपत्तियों से संबंधित विवाद को लेकर दायर याचिका में पेश की गई चयन प्रक्रिया को फिलहाल स्थगित करने की अर्जी पर 28 मई को सुनवाई करेगी। कोर्ट ने प्रदेश के बेसिक शिक्षा बोर्ड समेत दो पक्षकारों को चार विवादित प्रश्नों के संबंध में 27 मई तक हलफनामा पेश करने का निर्देश दिया है। तो इसमें न्यायमूर्ति मनीष माथुर जी ने शुक्रवार को चैम्बर में आदेश दिया। ऋषभ मिश्र व दो अन्य अभ्यर्थियों की ओर से दाखिल एक नई याचिका पर सुनवाई के बाद ये फैसला दिया था। और राज्य सरकार की ओर से महाअधिवक्ता राघवेंद्र सिंह पेश हुए, जबकि याचियों की ओर से जो एल पी मिश्रा जी हैं ये उनका पक्ष रख रहे थे।
तो इसमें 28 को हो सकता है कोई ना कोई डिसीजन आ जाए। और इसके अलावा इसमें यह भी मांग की गई है कि जब तक ये मैटर है कोर्ट में चल रहा है तब तक प्रक्रिया को रोका जाए। आगे देख लीजिए, चयन प्रक्रिया स्थगित करने की अर्जी पर हाई कोर्ट को हाई कोर्ट 28 को करेगा विचार। अगर हाई कोर्ट को कुछ गलत लगता है इसमें तो हो सकता है कि प्रक्रिया को रद्द भी किया जाए। लेकिन दोस्तों फ़िलहाल में अभी सब कुछ ठीक चल रहा है, आपका ऑनलाइन आवेदन भी सही चल रहा है, काफ़ी लोगों ने आवेदन भी कर लिया है। कुछ लोग ही बचे हैं, जो सभी लोग बचे हैं मोबाइल नंबर संशोधन न हो पाने की वजह से वही लोग बचे हुए हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, अड़सठ पाँच सौ वाले की प्रक्रिया को आप उनहत्तर हज़ार से कंपेयर बिल्कुल मत करिए। वहाँ पे जो गलती हुई थी हाई कोर्ट में मैटर, अब वो गलती अगर ये लोग दोबारा करते हैं तो ये मैं नहीं कह सकता हूँ। बाकी मैं तो यही कहूँगा कि ये लोग कोशिश करेंगे कि गलती दोबारा ना हो। हाई कोर्ट ने भी यही कहा है, निर्देश दिया कि भैया ये गलती दोबारा मत करो, ऐसी गलती। इसमें देख लीजिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों के बीच अंतिम रूप से चयन में फेल पास होने का दौर अभी बाकी है। संयोग है कि अड़सठ पाँच सौ शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा में तय पदों से कम इकतालीस पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए थे और इसमें से भी कुछ चालीस हज़ार के समथिंग लोगों ने काउंसलिंग कराया था बाद में। तो पहली सूची में छः हज़ार एक सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया गया था। ऐसा इसलिए हुआ था कि जो चयन का मानक बदल गया था। वहीं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों की तादाद दोगुने से अधिक है। इससे सतहत्तर हज़ार साठ अभ्यर्थियों का बाहर होना तय है, जो एक लाख छियालीस हज़ार साठ अभ्यर्थी हैं। उसमें जो संशोधन नहीं मिल रहा है, जिनके अंक में गलती हो गई है, पूर्णांक में गलती गलती हो गई है, प्राप्तांक में गलती हो गई है, या फिर आपने नंबर कम ज़्यादा भर दिया है दोस्तों। बाकी जिनके पास देखिए एक चीज़ और भी है, लोगों की क्वेरी की जो सर्टिफिकेट नहीं है किसी के पास, तो आप लोग प्रोविजनल ऑनलाइन लेकर के कॉलेज से साइन मोहर लगते हैं, आप लोग प्रोविजनल बनवा लीजिए उसको, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बात कर लीजिए कॉलेज से अपने। अभी समय है आप सभी के पास और आप लोग जा भी सकते हैं। अब अंतर्जनपदीय पास की ज़रूरत भी नहीं है आप सभी को, तो आप लोग बनवा लीजिए जल्दी जल्दी इस चीज़ को। तो प्रदेश सरकार ने प्राथमिक स्कूलों में लिखित सॉरी सहायक अध्यापक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का प्रावधान किया। पहली भर्ती अड़सठ पाँच सौ की हुई। अगस्त दो हज़ार अठारह में लिखित परीक्षा में इकतालीस पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए थे। सभी से चयन के लिए ऑनलाइन आवेदन लिया गया था। तो इसमें ये लोग जो बाहर हुए थे प्रक्रिया में, तो सेम सिचुएशन यहाँ पर भी है दोस्तों, लेकिन बस थोड़ी सी ये चीज़ है कि जो संशोधन में पूरी तरह से मोबाइल नंबर संशोधन कुछ भी अपडेट नहीं कराना, और थोड़ी सी जो एक चीज़ और भी है कि इतने टॉपर्स कैसे आ गए, तो कुछ कहीं ना कहीं दोस्तों इसमें प्रक्रिया लंबी चलनी चलनी है आगे भी, लेकिन जो अभी बढ़ती प्रक्रिया है फ़िलहाल में, तो इसमें आप लोग बिल्कुल पूरी तरह से करते रहिए। तो आगे जो भी होगा काउंसलिंग के टाइम पे देखा जाएगा। मोबाइल नंबर संशोधन को लेकर के लगातार लगातार मांग की जा रही है कि कोई ना कोई इसमें इसका विकल्प दिया जाए। तो अड़सठ पाँच सौ के सहायक अध्यापक भर्ती की दूसरी सूची में भी नौ अभ्यर्थियों का चयन नहीं हुआ है। लिखित परीक्षा में सफल इकतालीस पाँच सौ छप्पन में से चालीस सात सौ छियानवे ने ऑनलाइन आवेदन किया था। इनमें से चौंतीस हज़ार छः सौ साठ अभ्यर्थियों का जिला आवंटन पहली सूची में हुआ, जबकि दूसरी सूची में छः हज़ार एक सौ सत्ताईस को समायोजित किया गया था। कुछ लोग पूछ रहे थे कि क्या सेकंड काउंसलिंग भी होनी है, तो सेकंड काउंसलिंग दोस्तों ऐसी कोई सूचना नहीं मिली है। पहली काउंसलिंग में ही आपको पचहत्तर जनपदों का विकल्प भरना था।
तो इसके बाद भी नौ अभ्यर्थियों को जिला आवंटित नहीं हो सका क्योंकि उन्होंने दो या तीन जिलों का विकल्प दिया था, जिस पर पहले से हाई मेरिट वाले अभ्यर्थियों का चयन हो गया। मजे की बात है कि दूसरी लिस्ट में अधिकतर अभ्यर्थियों को उनके शुरुआत के दो से तीन विकल्पों में से ही जिला मिल गया। तो पिछली बार वाली गलती इस बार सुधारने की कोशिश की गई है। इस बार सभी पचहत्तर जिलों को भरने का ये निर्देश था, मतलब आवश्यक था, बिना भरे आप सबमिट नहीं कर सकते थे ऑनलाइन आवेदन। तीन दिन बच्चे हैं इसमें मोबाइल नंबर संशोधन को लेकर के परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में मोबाइल नंबर बदलने से सैकड़ों अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तीन दिन बचे हैं इसमें और बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से कोई निर्णय नहीं लिया गया अभी इसके संबंध में। और बड़ी संख्या में अभ्यर्थी लगातार जा भी रहे हैं बेसिक शिक्षा परिषद ऑफिस, वहाँ पे मांग भी कर रहे हैं। और इसके सलूशन के लिए लोग कई तरह की बातें भी बता रहे हैं कि हमारा नंबर खो गया, चोरी हो गया या फिर जो भी दिक्कतें थी, तो इन्हें संशोधन का मौका दिया जाना चाहिए। कुछ लोग क्या कर रहे हैं, जो उनका पुराना नंबर है किसी और को इशू हो चुका है तो उसमें फ़ोन करने के बाद सामने वाला ओटीपी भी नहीं बता रहा है, उससे लग रहा है कहीं कुछ फ्रॉड ना हो जाए मेरे साथ। तो ये सभी दिक्कतें आ रही हैं। बाकी जिनके पास नंबर किसी और के पास चला गया तो ऐसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, समझना चाहिए इस चीज़ को। तो एक चीज़ और भी दोस्तों, जो हमारे जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव जी, इन्होंने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में पिछड़ों और दलितों के साथ कोई नाइंसाफ़ी ना हो, उनके साथ उनके आरक्षण के खिलाफ कोई गलत कदम ना उठाया जाए वर्तमान जो हमारे राज्य सरकार है, तो ये उसके खिलाफ उन्होंने कुछ कहा है, आप लोगों ने देखा होगा उनके जो फेसबुक वाले पेज, वहाँ से ये न्यूज़ लोगों ने उठा करके डाला था। ये देख लीजिए, संशोधन का मौका नहीं मिलने से प्रशासन ने रोका सभी को जो धरना के लिए गए थे वहाँ पर और इसकी लगातार मांग कर रहे हैं। तो प्रशासन को उन्होंने ज्ञापन सौंपा है और जो भी अभ्यर्थी मोबाइल नंबर बदलने से परेशान है तो उन्हें मोबाइल नंबर बदलने का मौका दिया जाना चाहिए। तो ये बिल्कुल जेन्युइन प्रॉब्लम है। बाकी बेसिक शिक्षा परिषद जाने उन्हें क्या दिक्कत है, ये चीज़ वही बता सकते हैं कि क्यों ऐसा नहीं हो पा रहा है। बाकी और जो मेरिट प्रभावित होती है, ऐसे संशोधन को नहीं किया जाएगा, मान्य नहीं होगा, तो वो भी उसके संबंध में कुछ नहीं कहा जा सकता दोस्तों। मैं आप सभी को एक बार फिर से क्लियर कर दूँ कि कम से कम अभी भी कम से कम चालीस से पैंतालीस हज़ार अभ्यर्थी बाहर होंगे, एक लाख से ज़्यादा लोग नहीं होंगे आपकी फाइनल ऑनलाइन काउंसलिंग में, आप देख लीजिएगा। हाँ, अगर गवर्नमेंट कुछ करती है, कुछ नया करती है, सबको संशोधन का मौका देती है तो अलग बात है। बाकी कुछ आंसर कुंजी विवाद वाला अगर एक दो आंसर पे फैसला आ जाता है, उनके नंबर बढ़ जाते हैं, तो उससे भी कुछ लोग पास होकर के नए अभ्यर्थी आ जाएंगे। एसटी की सीटें ऐड हो जाती हैं एससी में, तो एससी के अभ्यर्थी जो मेरिटोरियस होंगे, ये यूआर की सीट पे कम से कम चार सौ पाँच सौ सीट बचेगी आपकी, तो वो सीट पे ओबीसी और जनरल कैटेगरी वालों को फ़ायदा मिल जाएगा वहाँ पर। अगर अड़सठ पाँच सौ की बाईस हज़ार सीटें यहाँ पे ऐड हो जाती हैं तो फिर इससे अच्छा कुछ भी नहीं होगा, लेकिन ये संभावना इसकी बहुत कम है।
बाकी दोस्तों ओवरलैपिंग के बारे में मैंने आप सभी को समझा दिया। एक बार आप देख लीजिए आप लोग जल्दी से कि क्या सिचुएशन बन रही है अभी भी जनरल कैटेगरी में। जनरल कैटेगरी में जो टोटल सीटें हैं चौंतीस हज़ार के आसपास, छत्तीस हज़ार के ऑलरेडी अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थी भी हैं। अगर इसमें से तीन चार हज़ार, पाँच हज़ार या दो तीन हज़ार मान लीजिए फॉर्म रिजेक्ट या फिर बैग वाले जो भी किसी भी वजह से बाहर होते हैं, मोबाइल नंबर संशोधन नहीं मिला या जो भी दिक्कतें होंगी, तो उसमें से भी आधे अभ्यर्थी और बाहर हो सकते हैं, क्योंकि जो मेरिटोरियस एमआरसी कैंडिडेट्स होते हैं ओबीसी और एससी के दस से बारह हज़ार होंगे लगभग, तो ये लोग जो है यूआर की सीट ले जाएंगे। और शिक्षा मित्र भी, शिक्षा मित्र सभी लोग मेरिटोरियस ही होते हैं, आप सभी लोग जानते हैं। पच्चीस नंबर उनको भारांक मिला हुआ है। कुछ लोगों ने भारांक टिक करने में शायद गलती भी कर दी है, जो भी होंगे उनकी संख्या सौ पचास होगी। तो बाकी कम से कम सात हज़ार के आसपास शिक्षा मित्र ऐसे हो सकते हैं जो जनरल की सीट ले जाएंगे। तो इस वजह से दोस्तों जनरल की सीट पे पंद्रह से सोलह हज़ार सीटें ही अवेलेबल होंगी जनरल कैटेगरी वालों के लिए। ज़्यादा भी हो सकती हैं, कम भी हो सकती हैं। तो जनरल के लिए थोड़ी सी मेरिट ज़्यादा रहेगी। कम से कम सिक्सटी एट प्लस से नीचे की उम्मीद मत करिए दोस्तों आप लोग। मैं लगातार कह रहा हूँ कि छाछठ से लेकर के अड़सठ ये लोग सेफ जोन में हैं, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ पूरी तरह से सेफ हैं आप लोग। आप लोगों के जिला वरीयता क्रम भरने के ऊपर डिपेंड करेगा आपका सिलेक्शन। तो अड़सठ प्लस वाले पूरी तरह से सेफ हैं आप लोग। अगर गृह जनपद को वरीयता दे करके अगर आपने फॉर्म भरा है तो आप लोगों को गृह जनपद मिलने की भी संभावना होगी पूरी पूरी। बाकी छाछठ से अड़सठ के रेंज वाले आप लोग सेफ हो सकते हैं। अगर जिला वरीयता क्रम आपने जिस क्रम में भरा होगा, लो गुणांक वाले जिले अगर आपके वरीयता क्रम में ऊपर पाए जाते हैं और अगर वहाँ मेरिट आपके कम मेरिट होने के बावजूद भी अगर वहाँ पे मेरिट कम जाती है, आपके गुणांक कम होने के बावजूद भी, तो आपका चयन हो सकता है निश्चित रूप से। बाकी जो छाछठ से कम वाले हैं दोस्तों, देखिए मैं आप सभी के लिए मतलब एक तरह से प्रार्थना कर सकता हूँ कि आपका भी हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का हो जाए अभ्यर्थियों का। बाकी दोस्तों मैं आप लोगों के लिए श्योर नहीं हूँ कि आपका हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, बहुत कम चांस है। आ जाइए ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए। ओबीसी के अभ्यर्थियों में चौरासी हज़ार आठ सौ अड़सठ पास हैं, तो उसमें से दस से पंद्रह हज़ार हो सकता है, बीस हज़ार हो सकता है। मैं किसी को नहीं कह रहा हूँ दोस्तों, सबका हो, जो भी चयन प्रक्रिया से रिजेक्ट हो रहे हैं जिस भी वजह से, तो आप लोगों को भी संशोधन का मौका मिलना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर ये मौका नहीं मिलता है तो दस से पंद्रह हज़ार लोग बाहर हो सकते हैं, दस से बारह हज़ार जनरल की सीट पर फाइट करेंगे। बाकी जो अभ्यर्थी बचेंगे वो जो है ओबीसी की सीट पर फाइट करेंगे अपनी कैटेगरी में। ओवरलैपिंग के दौरान मैंने आप सभी को बताया था दोस्तों कि यही संभावना इस बार बिल्कुल यही प्रोसीजर होना है, शत प्रतिशत मैं कह रहा हूँ, बिल्कुल यही पॉसिबिलिटी है। बाकी अगर वही पुराना प्रोसीजर अपनाते हैं तो अलग बात है, बाकी इस बार यही होना चाहिए कि अगर कोई ओबीसी या एससी कैटेगरी का अभ्यर्थी है और जिस ज़िले को गृह जनपद या फिर जो भी वरीयता क्रम में पहले स्थान पर डाला हो, अगर वहाँ की यूआर की सीट पे, जो एमआरसी की बात कर रहा हूँ मैं, यूआर की सीट पे अगर उन्हें सीट नहीं मिलती है तो फिर उन्हें उसी जनपद के वरीयता क्रम एक पे या फिर गृह जनपद जो उनका होगा वहाँ पे उन्हें उनकी कैटेगरी में फाइट कराया जाएगा और उनके जिला उनको मिल जाए, ये कोशिश की जाएगी। या फिर जो नज़दीक का जिला होगा वहाँ पर भी यही सेम प्रोसीजर होगा। यू आर की सीट मिली ठीक है, नहीं मिली तो उन्हें उनकी कैटेगरी में फाइट कराया जाएगा। इससे होगा ये कि जितने चयनित पहले होते थे अभी उतने भी चयनित अभी भी होंगे ओवरलैपिंग प्रोसेस के दौरान, लेकिन गृह जनपद लोगों को ज़्यादा मिलेंगे, गृह जनपद मिलने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, परसेंटेज बढ़ जाएगा। बस ये चीज़ें दोस्तों। तो ओबीसी के कैटेगरी में सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सिक्स वाले भी सेफ हैं, बाकी सिक्सटी सेवन दोस्तों मानकर चलिए सिक्सटी सेवन प्लस वाले पूरी तरह से सेफ हैं। बाकी सिक्सटी फाइव से लेकर के सिक्सटी सेवन तक, सिक्सटी फाइव से कम वाले बिल्कुल उम्मीद मत करिए आप लोग। आप लोगों का सिलेक्शन बस कह सकते हैं कि भगवान करे आपका हो जाए। बाकी दोस्तों बहुत कम चांस है आप सबके। पैंसठ से लेकर के सड़सठ में जो छाछठ और सड़सठ वाले हैं थोड़ी सी संभावना आपकी ज़्यादा बनती है, और बाकी पैंसठ के जो ऊपर वाले हैं छाछठ तक हैं, तो आप लोगों के लिए वही है सेम कि जिला वरीयता क्रम जो आपने जिस तरह से डाला होगा, अगर आपने लो गुणांक चयन किया है। देखिए दोस्तों बिल आप इस चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर लीजिए कि गुणांक आपका चेक होने के बाद फिर जिला वरीयता क्रम ही देखा जाएगा। तो गुणांक बहुत लोगों के नंबर गुणांक सेम होंगे, थोड़ा सा कम ज़्यादा होंगे, तो फिर वहाँ जिला वरीयता क्रम पर ही आपको देखा जाएगा कैसे आपको वो जिला चयन कौन सा जिला आपको आवंटित होगा। तो पैंसठ से कम वालों के लिए बहुत कम चांस है, पैंसठ के ऊपर वालों के लिए चांस है। जो सड़सठ प्लस है, सिक्सटी सेवन प्लस है, तो आप लोग पूरी तरह से सेफ हैं, आप लोगों को गृह जनपद भी मिल जाएगा। पैंसठ से सड़सठ वालों को गृह जनपद मिले ना मिले, लेकिन आप लोगों का चयन हो सकता है, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है आप लोगों के लिए। अब आ जाइए दोस्तों एस सी कैटेगरी में। तो एस सी कैटेगरी में अगर एस टी की सीटें ऐड हो जाती हैं तो सिक्सटी प्लस वाला भी पूरी तरह से सेफ है, और अगर वो सीटें ऐड नहीं हो पाती हैं तो कम से कम सिक्सटी टू प्लस, ये मानकर चलिए आप सिक्सटी टू प्लस वाले ही एस सी कैटेगरी में पूरी तरह से सेफ होंगे गृह जनपद के लिए भी। बाकी साठ से लेकर के बासठ के बीच में जो एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों को जो आपने जिला वरीयता क्रम डाला होगा डाला होगा उसी के आधार पे आपको डिसाइड करेगा आपको कौन सा जनपद मिलना है, कहाँ पे कौन सा जिला आपको आवंटित होगा। साठ से कम वालों के लिए कम चांस है, आप लोगों के लिए बस वही है कि भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं कि आपका भी सिलेक्शन कहीं न कहीं किसी ज़िले में आपका भी चयन हो जाए। बाकी दोस्तों जितने भी ज़्यादा लोग, अगर ये सतहत्तर हज़ार जो आपने आंकड़ा मैंने दिखाया आपको कि सेवेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास अगर इतने लोग बाहर हो जाते हैं एक लाख छियालीस हज़ार में से, तो आप यहाँ से काउंट कर लीजिए फिर कितने लोग बचेंगे यहाँ पर। जितनी वैकेंसी है समथिंग उतने ही बचने वाले हैं। तो उस दशा में सभी लोगों का चयन हो जाएगा, कोई भी बाहर नहीं होगा इस बार। जितनी वैकेंसी है कम से कम जितने उतने सीटों के लिए जितने लोगों ने आवेदन किया है कम से कम उतने लोगों ने, क्योंकि पचहत्तर जिलों का आपने ऑप्शन भरा है तो इस बार ऐसी कंडीशन नहीं आएगी कि आपने चार ही ज़िले भरे हैं या फिर पाँच ही ज़िले भरे हैं या फिर तीन ही ज़िले भरे हैं और वहाँ पे आप मेरिट में नहीं आ पाए तो फिर आपको जनपद आवंटित नहीं हो पाया। तो ऐसी सिचुएशन इस बार नहीं आने की संभावना है। इस बार यही कोशिश की गई है बेसिक शिक्षा परिषद के नए सॉफ्टवेयर जो तैयार किए गए हैं तो उनकी यही कोशिश है।
तो दोस्तों आगे कोई भी अपडेट होगी, लगातार मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ और कुछ लोगों को मुझसे शिकायत भी होगी दोस्तों, तो मैं आप लोगों को भी बिल्कुल जो भी आपकी क्वेरी होगी तो मैं बिल्कुल आप लोगों के लिए लगातार जो डेटा मिलता रहा है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को भी जो आपके सवाल हैं, आपके प्रश्न हैं, तो उसका समाधान दे सकूँ। उसमें दोस्तों देखिए, जो आपको जीवित प्रमाण पत्र बनवाना है उसमें सभी लोगों को कॉमन लगने हैं, सबको कॉमन लगना है, किसी भी को, कोई भी कंडीशन हो। तो बाकी आपको जब काउंसलिंग होगी तो आप वहाँ पे एक बार पता कर लीजिएगा, इस चीज़ को क्लियर कर लीजिएगा। तो उसके लिए आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइए। डी डी के लिए ये सब प्रमाण पत्र, हलफनामा के लिए ये सब आपके एक दिन में बन जाते हैं फटाफट। बस तो दिक्कत ये होगी जो आपके पास पहले से जो सर्टिफिकेट किसी के पास बीएड का, बीटीसी का नहीं है, तो ये दिक्कत वहाँ पे फंसेगी आकर के, या फिर किसी अकेडमी में कोई मार्कशीट नहीं है, किसी अकेडमिक का, टेंथ का, ट्वेल्थ का, या सर्टिफिकेट नहीं है, प्रोविजनल भी आपने नहीं लिया अभी तक, तो उन लोगों को दिक्कत होगी। आप लोग बनवा लीजिए, ले लीजिए, कर लीजिए उसको जो भी है। निवास जाति आप लोगों के पास होना चाहिए, जो स्पेशल कैटेगरी वाले हैं तो आपका भी सर्टिफिकेट बिल्कुल होना चाहिए। कुछ लोगों का कहना है कि नेट पे शो नहीं हो रहा तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, एफिडेविट हो सकता है उसके लिए लग जाए। बाकी जो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए ओरिजिनल होना चाहिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हो या फिर अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो आप लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो एक बार फिर से आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।